नमस्कार दोस्तो ट्रावल लबर्स डेस्टिनेशन में आपका स्वागत है एक और खूब सुरत सफर में आप सब से मिलके मैं बहुत खुश हूँ तो इस वीडियो में हम एक वाटरफॉल जाने वाले हैं जो की दिन्डिकल में है और ये वाटरफॉल क्यों डेंजरेस है जब हम पहुँच जाएंगे हम तो आपको खुद पता चल जाएगा मैं पूरी डीटेल बता हूँगा तो विताउट वेस्टिंग दे टाइम चलिए मेरे साथ I know you told your friend you're not okay And tell me what's wrong and why you never said you felt that way Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray As you fade away As you fade away Yeah, I'm about to fade away Cause every time I wake up I feel like it's Monday Something's going wrong with all the chemicals up in my brain All of a sudden I don't look at anything the same way Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray I'm sorry that I'm so inconvenient, okay Just let me be me and I'll stay out of your way I can see the way you look at me, I'm such a disgrace I never really asked to be brought into this place You wanna love me, well then baby I have a taste All the highs and the lows, no you'll never be the same I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain If you're sticking by my side, maybe we could be okay Okay, okay, okay All the lows thickens perfect In that case, okay, okay Jamiman All the lows All the lows I sang You wanna laugh You wanna laugh Okay, here you are You Go तो दोस्तो दिंडिकल मेंन सीटी से अप्रॉक्सिमेट 40 किलोमेटर्स पड़ता है यह जगा एंड अराउंड वन या फिर वन अन्डा हाफ आर्स लग सकता है आपको ट्रेवल टाइम अर्स दोस्तो अमने ऊपर जो मेन डूड है वहीं पर हमने अपने स्कूटी जो है पार्क कर दिया था और अब नीचे ट्रेक करके जाएंगे नीचे और आराउंड एक हाफ किलो मेटर अब वन किलो मेटर के जाना होगा नीचे तो वही रास्ता मैं अभी की दिखारों में साथ चलिए मैं आपको पूरा रास्ता दिखाता हूं तो हम बिल्कुल सीधा सीधा नीचे उतर कर आए फिर हमने जो है राइट टर्न करना है एंदेन उसके बाद फिर और सीधा नीचे जाके लेफ्ट के तरफ टर्न करना है इस जगे पे जैसे हमने लेफ्ट टर्न कराा इस के बाद सीधे गए पहले हम तो सीधे सीधे जैसे ही जाते रहे आखरी में जाने के बाद हमें पता चला कि यह जो जगह हैं हम बिल्कुल गलट आ गये हैं पहले ही से पहले एक कट right जो था वहांपर लेना था हमें जो कि हम र इस जगे में आने के बाद हमने लेफ्ट टर्न करके सीधा गए जो कि गलत हो गया था तो हमें यहां पे राइट हैंड साइट पे मोड़ने हैं आपको यह चोट बोर्ड दिख रहा होगा चोटा सा मैं समझ सकता हूँ यहां पे आपको कोई रास्ता नहीं दिख रहा होगा पहले हमें भी यही लगा पर मैं आपको जाके दिखाता हूँ यहां पे रास्ता है बारिश के मौसम के वज़े से यहां पे जो है ग्रीनरी इतना जाद हो गया कि यहां पे जो रास्ता था वो ही तब देंग लिए के बढ़ानगे दिखाता है यह जो रास्ता बिखता है। मेंचन करने की सोच है कि यह थोड़ डेंजरस है क्योंकि धर हम फैंबली को रेक्मेंट मैं नहीं करूंगा अगर कोई अच्छा सीजन में जहां पर थोड़ा ग्रीनरी कम होगा रास्ता क्लियर देखा तो बेटर है तब बेटर है यह जगा शाय से फैंबली के लिए तो आगे वाटरफॉल आता है देखिए मैं दिखा रहा हूं आपको तो इसमें नीचे से में में आपको दिखाऊंगा कैसे वो हिल रहा होता है वो हैंगिंग जो ब्रेज है तो जैसी हमने हैंगिंग ब्रिज क्रॉस करा उसके बाद राइट हैंड साइड पर हमें नीचे के तरफ उतरना है तो देख सकते हैं पर प्रॉपर कोई स्टेप नहीं है पत्तर से जो बनाया हुआ स्टेप है तो उसी से हम नीचे उतर कर अब और आगे बढ़ते हैं आगे जैसे ही जाएंगे तो हम उलवली जो वाटरफॉल से देख पाएंगे तब आगे आपको और भी व्यूज देखाता हूँ और यही है वो हैंगिंग ब्रिज जिस पर अभी हमने क्रॉस करकर वहां से राइट हंड साट पर गए फिर हम यहां पर नीचे के तरफ यह नदी है और यहां से अगर आप आप देखेंगे तो मैं आपको यह जो वाटरफॉल का व्यू दिखाता हूँ तो यहां पर जाके यह वाटरफॉल गिरता है तो दोस्तो जिस जगे से अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ यह वियू बिल्कुल एच पर खड़ा हूँ तो इस वज़े से भी यहां से हमें नीचे गिरने के चंसर ज्यादा है कोई रेलिंग काइंड आफ नहीं है इस वज़े से भी यह जगा जो वाटरफॉल है डेंजर बहुत जाडियां जो है बहुत बड़ा बड़ा हो रखा है जिसके वज़े से मतलब जाना बहुत ही रिस्क रह सकता है क्योंकि ऐसे मौनसून के सीजन में जो घने जाडियां होते हैं इस पर सांप हो सकते हैं जिसे हमें अटाक कर सकता है तो ऐसे हम और उपर से मैं अभी अ तो उस टाइम पर रास्ता और क्लियर रहेगा and यह जो वाटरफॉल गिर रहा है यहां से जो नदी चल रहा है यहां से नीचे जाके एक सेकंड जगा भी है जैसे कि पहले एक जगा नीचे जा सकते हैं वहां पर दूसरा रास्ता जिसमें नहीं जा पाया अभी के लिए and उसके यहां के बाद वह वाटरफॉल एक और जगे भी जाके गिर रहा है और उस जगे पर भी नहीं जा सकते इवन जो पहले वले जगा है वहां पे भी कोई ladies या फिर families को लेके नहीं जाते कोई अकेले जब आते हैं बैचलर्र जो आते हैं तो अब हम रिटन चलते हैं में रिटन चलते होत भी आपको यह रास्ता दिखाता हूं कितना गहना जंगल है और यहां पर प्रॉपर स्टेप भी नहीं है यह देखिए जैसे मैंने दिखाया था नहीं यहां से फत्तर वाला रास्ता है परकुल इस फत्तर पर हमें थोड़ा च तो देख सकते हैं सामने यह हैंगिंग ब्रिज है मैं फिर से दिखा था हैंगिंग ब्रिज भी बिल्कुल सेफ नहीं है बहुत हेलता है तो मेरे वाइफ जे वह भी जा रहे थे हुआ थे मैंने का पहले तुम जाओ कि मुझे लगा कि अगर दो लोग एक साथ जाएंगे और यहां पर टाइम स्पैन करूँ क्योंकि इस वाटरफॉल में हम ज़्यादा नहा कर भी एंजॉई नहीं कर सकते हैं तो मैं यहां से निकलता हूँ इससे पहले अंदेरा हो जाए और रास्ता ना भटक जाओं मैं अगर पसंद आया और जी जगा भी अगर आपको पसंद आया तो जरूर आप यहां पर विसेट कर सकते हैं इसके डीटेल जो है मैं डिस्क्रिप्शन में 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 देखने करता हूँ वीडियो को यहां तक देखने के लिए धन्यवाद और जरूर लाइक और शेर करना मत भू लिएगा और ऐसे खूबसूरत सफर के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करके रख लीजिए और अब मैं आपसे मिलूंगा एक अगले वीडियो पे खूबसूरत सफर के साथ तब तक के लिए अलविदा टेक केर हैपी ट्रावलिंग मात बावल टेखने के लिए और अब में आपसे झाबसूरत सफर के लेंगी दूबसूरत सफर के ट्रावलिंग झाल